नमस्कार साथियो स्वागत है आपका दजीयस प्लेटफर्म यूट्यूब चैनल में तो मित्रो आज में आपके लिए करंट अफेर का पार्ट 28 लेकर आया हूं तो वीडियो शुरू करने से पहले में आपको बता दूँ कि आप मारे इस चैनल दजीयस प्लेटफर्म को प्ली करंट अफेर है उसको सामिल किया है जिसमें मैंने 10 महातपूर प्रिश्णों को कवर किया है तो देखिए करंट अफेर पर मैं बहुत ही अधिक ध्यान दे रहा हूं क्योंकि करंट अफेर ही एक मात रहसा विशय है जो की बहुत अच्छा स्कोर कर सकता है अगर हम 2-3 महीने क करंट अफेर को अच्छी तरह से तैयार कर लें चाहें भले ही हमें प्रतिदिन करंट अफेर को तैयार करना पड़े लेकिन करंट अफेर is the main topic of साहिक अध्यापक भरती लिकेत परिच्छा तो देखिए यहाँ बे मैं आपको यह बताना चाहूंगा कि SST Bank Railway या IS PCS की जो अ सेलेक्शन नहीं होता है और उनको फिर अगली सार करंट अफेर पड़नी पड़ती है और इस प्रकार जब तक उनका सेलेक्शन नहीं होता है तब तक वो पढ़ते रहते हैं लेकिन यहाँ पर देखिए मैं आपको बता दूँगी अध्यापक लिखित परिच्छा के लिए ह अच्छी तरह से पढ़ लेना है जिससे कि कोई प्रॉब्लम ना हूँ तो उसी क्रम में आगे बढ़ते हुए मैंने इस वीडियो को आगे बढ़ाया है और अच्छी तरह से आपको जनरली पर डे वीडियो देने की आप कोशिश की जाएगी क्योंकि आप आगे से और भी मह अगे बढ़ता दों कि उपभोकता संरच्छड विदयक क्या है कि जो कश्टमर ग्रहाक होते हैं उनकी परिसानियों को उनकी प्रॉब्लम्स को ध्यान में रखते हुए उनके लिए एक विदयक का निर्माण किया जाता है तो यह जो 2017 में विदयक पेस किया गया है यह अगला कॉ스ision है आपका मार्च 2018 में कौनसा विष्विद्याला तुरिया की पहली रेत कला प्रमाण पत्र पार्ट लांच करेगा अरत्वर्ध में जो कलाएं प्रृत-कृतियां बनाई जाती है उनके ली एक पार्ट क्रम लांच करेगा जिस पर प्रमाण पत्र दिया question है आपका मार्च दोहजार अठारे में कौन सा विस्विद्धयाल है दुनिया की पहली रेत कला प्रमाणपत्र पाठकरम लौंच करेगा अर्थार्थ रेत में जो कलाएं प्रतकृतियां बनाई जाती है रेत की कलाकृतियां बनाई जाती उनके लिए एक पाठक्रम लॉंच करेगा जिस पर प्रमार पत्र दिया जाएगा तो देखिए भारत का यह एक विश्विद्याला है इंद्रा गांदी राष्ट्रिय मुक्त विश्विद्याला है यह पाठक्रम लॉंच करेगा यह एक राष्ट्रिय मुक्त विश्विद्या है इसने into your science work के साथ विलाई कर लिया है इन दोनों का मिलन हो गया है ठीक यह एक दोनों दोनों मिलकर काम करेंगी, नेक्स्ट आपका क्के क्चेन हो कि खेल पत्रकारता एसी पत्रकारता जो के पर आधयरत होती ठीक है विपासा मुखरजी ने ये पुरसकार जीता है अगला कुश्चन आपके लिए है भारत का पहला बहुत इंपर्टेंट कुश्चन है भारत का पहला राष्ट्रिय रेल और परिवहन विस्विद्याले कहां इस्थापित किया जाएगा तो देखिए नरेंद्र मोदी की सरकार ने हाल ही में वड़ोद्रा गुजरात के वड़ोद्रा में ऐसा विस्विद्याले की यूजना बनाई है तो भारत के पहला रेल विस्विद्याले आपे खोले जाएगा वडोद्रा है अगला क्क्षेन है वर्स 2017 का लालिगा लालिगा सर्स्रेश्ट खिलाड़ी पु प्रिसिद्ध फोटवालर लियोनेल मैसी ने जीता है ठीक है लियोनेंल मैसी ने जीता है इसको अगला क्रशन है विस्ट का सबसे छोटा DRAM चिम किस कंपणी में बनाया है तो देखो सबसे छोटा DRAM चिप किस कंपणी ने बनाया है सबसे छोटी DRM सैमसंग ने अगला कोश्यन है Forbes एक प्रतिष्टित पत्रका है अमेरिका की Forbes द्वारा जारी सरस्रिष्ट देशों की सूची में कौन सा देश सीर्सवर है तो देखिए Forbes द्वारा जारी रेंकिंग में US, UK UK मतलब United Kingdom पहले स्थान पर है और भारत का उसमें स्थान 62 यानि 62 है देखिए जो रेंकिंग मनाई गई है ये सरस्रिष्ट देशों की रेंकिंग संपत्ती के अधिकार सी संबंदित नवाचार और लाल फीता साही के यहाँ पर सभी को मिलाकर इक रेंकिंग बनाई जाई है तो वहाँ पर कितने नागरगों संपत्ती के अधिकार मिले है कितनी नवीन बाते नवाचार है या वहाँ की सरकार में रेड टेपेंस्ट यानि ब्यूरियो क्रेसी लाल फीता साही का कितना कम कंट्रोल है ठीक तो वह चीज के आदार पर फोर्स ने जारी किये रेंकिंग नवा कुश्यन है यहाँ पर वर्स 2022 के ठीक है वर्स 2022 के राष्ट मंडल खेलों की मेजबानी कौन करेगा तो इसकी गूफणा कर दी गई है कि इंगलेंड का बर्मिंगम सहर इंगलेंड का बर्मिंगम सहर इनकी मेजबानी करेगा अगला कॉश्यन है कि कौन से राज में भारती सेना ने हमेशा विजई नामक एक अभ्यास किया है हमेशा विजई नामक एक अभ्यास कहाँ पे किया है राजस्थान में भारती सेना ने किया है तो भारती सेना के 27 सेना त्यच बिपिन रावत जी है तो देखी ये 10 क्वेशचन मैंने आपके कवर किये जो की 21 डेसंबर की current affair है और आज मैं 22 डेसंबर को आपको provide कर रहा हूँ तो इस सभी 10 क्वेशचन को आप complete देट कर लेंगे और मिलते हैं अगली वीडियो में कल जल्द हम पार्ट 29 लेकर आएंगे तो उसका वेट करिए आप क्योंकि हम करेंट अपयर को फूर्ड रोप से finish करना चाहते हैं कोई भी चीज आपके लिए छोड़ना नहीं चाहते हैं तो मिलते हैं अगले वीडियो के तब तक के लिए नमस्कार